मुगल काल में अभी तक हम ने देखा कि कितनी सारे सासकों का प्रदुर्भा हुआ उन्होंने अपने समय में किस तरह से सामराजी का विस्तार किया अपनी सैनी सक्ति को संगठित किया और इसके सासा सांस्कृतिक उपलब्धियों के उपर किस तरह से ध्यान दिया गया मुगल काल के स्वेधे की वास्तुखुला स्थाप्तिकला कहा विकास होता है उसके बाद के कालों में उनकी जो उतरतीकारी रहता है जैसे कि जब औरंगेब Prestoil का काल आता है तो किसी भी तरह का संस्कृतिक उपलबधी देखने को नहीं मिलती है इसके अलावे दक्षिन की छित्र का बज्यादा प्रभाव दिखता है और इंजेब के काल में उनके बाद उनका उत्रधिकारी आता है बहादूर साब प्रतम और आजम देखने वाले कि बहादूर साफ प्रतम जिसे की एक और नाम मुज्जम के नाम से भी जाना जाता है आजम देखने वाले हैं कि किस तरह से उत्रधिकार के युद में अपने भाईयों के साथ उनकी जो भाई थे मुहमद आजम और कामबक्ष इन दोनों के साथ उत्रधिकार के युद में उन्होंने विजय हासिल की और अपने आपको मुगल सामराजे को कुछ देर के लिए इस्तायतियों प्रदान करने की कोईसिस मात रखे जिसमें कि वो पूरी तरह से असफल हो गए तो आज का हमारा टॉपिक है बहादूर साथ प्रथम इनकी सासनकाल देखे तो यहां बताया गया है 19 जून 1707 से लेकर 27 फरवरी 1712 इसवी तर उनका पूरा नाम था कुदुब उद्दीन मुहमद मुज्जम जन्मतिति की बात करें तो बहादूर साथ प्रथम का जन्म बताया जाता है 14 अक्टूबर 1643 इसवी संभव था बुरहानपूर मुगल सामराज माता का नाम था रहमतुनिस बेगम जिन्हें की नवाब बाई की नाम से भी जानते हैं और पिता थे औरंग जिव इनके सासन काल की जो अबधी थी वह बहुत ही कम देखनी को मिलती है चुकि 1707 से 1712 सभी जब यह संभासन पर बैठते तभी इनकी उम्र रहती है 63 वर्स की काफी अधेर उम्र में यह समराड बनते हैं लेकिन कुछ दिर होता कि यह कोशिस ऐसा करते हैं कि यह मुगल समराज को कुछ दिर के लिए और इस्थिरता प्रदान कर सके इसके लिए इन्होंने बहुत जादा मेहनत की सबसे पहले तो ग्रही यूद से ही इन्हें विजय हासिल करने परे जो कि इन्हें अपने भायों के साथ ही लड़नी परी थी सबसे पहले तो जब औरंग जेब की मृति होती है तो उसकी मृतियों के समय उसके तीन पुत्र रहते हैं सबसे बड़े का नाम है मौज़म, सेकंड नमबर में आज़म और तीसरी रहते हैं कामबग्ज जब औरंग जेब मर रहे होते हैं मृतियों सर्यापर लेटे होते हैं तभी औरंग जेब को अपने तीनों पुत्रों के बीच में जो संघर्स होने वाला है यानि कि भावी संघर्स की जो कल्पना है जो आभास है उसका अंदाजा हो गया था और उसने अपने तीनों बच्चों के बीच में किसी तरह का युद्ध ना हो इसके लिए बहुत ज़्यादा इंतिजाम किया था तीनों को अपने रहते काल में ही अलग-अलग सामराजी यानि कि उनके बीच बटवारा कर दिया था तीनों पुत्रों को एक सथ बताया गया था कि उनके बीच में किसी तरह का युद्ध नहीं होना चाहिए लेकिन फिर भी उनके मिरतियों के बाद जो कि चार मार्च को हो यह सबसे बड़े पुत्र थे और चै़सा нуж हुआ जब ऑलंग के बाद नके पुत्रों में सबसे जादा प्रभाव्र मौज्यम का ही देखा जाता है यानि कि बहादूर सा प्रतम का दिखा जाता है जब औरंग जेब की मृतियों होती है तो उसकी मृतियों की सबसे पहले खबर उसके दूसरे पुत्र जिनका की नाम आजम था और उसमें उनकी स्थिती थी दक्षिन में यानि कि वो दक्षिन में स्थिती पर उन्हीं सासन सम्हालने के लिए भेजा गया था तो 14 मार्च को आजम को पता चलता है कि उनकी पिता की मर्यतियों के बाद उन्होंने 14 मार्च को अपना राजयभी सिर्ख करा दिया था अपने नाम की सिर्खे चलवाएं और अपना नामधारन किया था अबुल फैज कुतुब अधिन मुहम्मद आजम साहगाजी इसकी उपादी ली थी वहाँ पे उन्हें को सपोर्सी भी मिल गए थे क्योंकि दक्षिन में जितने भी सरदार थे जितने भी इरानी सरदार थे या फिर जो अमीर थे वहाँ के वे सभी लोग आजम की मदद कर रहे थे उनका साहथ दे रहे थे इनमें इरानी सरदारों का साहथ आजम को नहीं मिला था क्योंकि आजम के उपर सिया और सियाओं के साथ सियाओं का समर्थक होने का संदे हमेशा से बना रहा है क्योंकि वो धर्मिक रूप से थोड़े बहुत धर्मिक सहसनू वैकती थे तो इरानी जो सरदात है वे उनका यह मानना था कि आजम जो हैं वे सिया मत को मानने वाले हैं यह उसके लिए बहुत ज्यादा हानिकारक साबित हुआ क्योंकि जब आजम को अपनी पिता की मृध्यू का सूचना मिलता है तो उसने अपना राज्या भिसेक तो करवा ही लिया लेकिन खस खस इसके साथ उन्होंने क्या किया यह ख़बर कामभक्ष को भी भीजवा दिया काम सरदार के रूप में अपना राज्या देख रहे थे वहां भी कामभक्ष ने अपना अलग से राज्या भीसे करवा लिया और उसने दीन पना का विरुद्धारन किया था उसने भी अपने नाम के सिक्के ढूलवाएं खुतवें पढ़वाएं लेकिन कामबक्ष की इस्तिति अपने दो भाईयों दोनों जो बरे भाई थे उनके तुला में बहुत ही कम थी कुल मिलाकर देखा जाए तो इनके इस आसनकाल में बहुत है कि औरंग जेप के बात का जो समय काल रहता है उसमें बहादूर सा प्रत्म की ही इस्तिती थोरी बहुत मजबूत रहती है बहादूर सा उसमें काबूल में रहता है और उसे काबूल में ही सुचना मिलती है कि उसकी प्रिता की मृत्य हो गई है वह भागा भागा अपने राजे में आता है लाहूर आता है दिल ले आता है और फिर वहां करके उसने क्या क्या अपने दोनों भाई जिसने की पहले अपने नाम का राजे भी सिक करवा लिया था सिक्के ढलवा लिया थी खुद्वा परव क्वालिया था इन दोनों को चैलेंच किया सबसे पहले तो आजम को बोला आजम ने अपने भाई बहादूर्सा ने जो उसे बेड़ा था कि सुला कर लें के लिए और औरंग जैप के दोब जो सामराजी का बटवारा कर दिया गया था बहदुर साह तयार था उसके लिए कि वो अपने भाईयों में बटवारा कर देगा और सामराजी को अलग-अलग तरीके से, अलग-अलग जगों पर उबहुग किया जाएगा लेकिन आजम इसके लिए राजी नहीं हुआ वो पूरा सामराजी ही हत्याना चाहता था बहादूर सारसे उसकी ज़रप हुई और आजम की हार हुई और इसी हार में उसकी मृत्यूबी भी हुग थे इसके बाद उसने यानि कि बहादुर साने से नेयो था अपने सबसे चोटे भाई कामबक्ष को भीजा लेकिन कामबक्ष के ऊपर भी पूरे दिल्लि सल्टत को हत्याँने का सुपने चरहा हुआ था उसने भी अपने बड़े भाई की बात नहीं मानने के बाद उन दोनों के बीच युद्ध हुआ और अंतने होती है कामवक्ष की हाथ चुकि बहादूर साह ने अपने भाई के उपर रहम करते वे उसे मृतियों के घाट नहीं होता रहा लेकिन उसे अपने अंदर काम करने के लिए राजी जरूर कर लिया था इसके बाद यहां बताया जा रहा है कि बहादूर साहा ने अपने सासन काल में अपने सहयोगियों को कई नहीं नहीं उपा दियां एवां उचे दर्जे प्रदान किये थे हालांकि बहादूर साहा के सासन के समय उसके दर्बार में सर्यांतर के कारद दो दल दो दलों में उनका विभाजन हो गया था एक थी इरानी दल जो सियाब मत को मानने वाले थे और दूसरे थी तुरानी दल जो कि सुनने मत को मानने वाले थे बहादूर साथ प्रत्म ने राजपूतों के साथ भी संधी की नीती अपनाई थी और इसके साथ-साथ-स्तिमे मराठाओं के साथ भी संथी करने की कोशिज़ की थी जो मुगल वंस के लिए सबसे बरा खत्रा साबित हुआ तो इस तरह से यहां बता आय जा रहा है कि किस तरह से मुगल बाधसा बहाधूर सा ने अपने सासनकाल में सबसे पहले तो अपने ग्रीह युद में विजए हासल की अपने दोनों भाईों के खिलाफ विजए हासल की फिर अपने सबसे छोटे भाई कामबक्ष को अपने अंदर कहीं का सरदार नियूक्त कर दिया उसे रख लिया इसके बाद उनका दूसरा अभ्यान होता है अपना मितरता पुर्ण वेवार इस्थापित किया वे गुरू को नहीं उता भी दिया और वे दोनों साथ साथ दक्षिन चलने के लिए तयार भी हो गए थे लेकिन जब रास्ते में क्या हुआ रास्ते में जब नादेर पहुंचे जब गुरू जी गुरू गोविंद सी और बहादूर साथ दोनों ही नादेर पहुंचे तो गुरू जी उससे में बहादूर साथ से अलग हो गए और उन्होंने कहा कि वो अपने बागी का जो भी जीवन बचा हुआ है वो नादेर में रहकर ही बिताना चाहते हैं और इसी बीच आगे चलकर 17 नमबर 1708 को गुरू गो को मानने वाले सासक आए उन सब के उपर अपना प्रभुद्व कायम करना चाहा और मितरता का संबंध जो कि गुरू गोविंत सी ने कायम किया था उसे खत्म कर दिया बलकि यहां तक कि बंदा बाहदूर ने ऐसा भी किया उन्होंने कहा कि जितने भी मुसल्मान है उनकी वि 6 रुपे खुदी कबजा भी कर लिया इन सारी 6 रुपे कबजा करने का एक मात्र उद्देश से था कि सिखों की वर्चस है उसे फिर से बहाल करना है सिख सेनाए दिली के बहारी सिमाओं पर आ गई बरी बरी सेनाए पहुंच गए और वहां पहुंच के उन्होंने लूट प प्रभावित हो गए थे कि उन्होंने अपने अनुयायू की संख्या में काफी जादा वरीधी कर ली दिया आगे चलकर सरहिंद सरहिंद का जो इस्थान ने सरहिंद को उन्होंने अपने क्रिया कलाब का केंद्र बनाया था इसके अलावे पंजाब और उतर पर्दिश का जो आने के लिए समराट बहादूर साने राजपूतों से भी संधी की थी चुकि यह संधी बात के समय में उनके लिए काफी जाता घहा तक सिद्ध होती है राजपूतों से जो संधी होती है वह 1710 हिस्वी के समय में किया जाता है और इसका स्थान रहता है संधौरा लेकि चिक्ति में पहrage भाग जाता है और यह झाल पमकर और तुमस के लगता है तरहां राजा भाहब के राजा भागता ही रहता है बाद में बहादूर सा प्रցखम जो रहते हैं वो बांदा को पकरने में कोई भी कसर नहीं छोड़ते हैं, फिर भी उसे पकरने पाते हैं, उनके जीवनकाल में तो उसे पकरना नहीं ही जा सका, यानि कि बहादूर साह जब चले जाते है जब उनके मृति हो जाती है तब उसके बाद बांदा बहादूर को पक्रा जा सका था उसके बाद दूसरी निती होती है बहादूर साह की दक्कन के प्रति जहां तक दक्कन का प्रस्ण था तो वहां पर ऐसा पाया जाता है कि जो नित पक्स- कीजब मुरुत्य हो जाती तो उसकी बाद जुलफिक-कर खाँ मराथा से संधी के पक्ष बिल्कुहें हैं कि देखी तो देख्वेत के चेटर के एस पास रहता है और चुलफिक-कर खाँ मराथा जो के एक कटर इसके अलावे बहादूर साह जो रहते हैं उन्होंने संभाजी के बेटे संभाजी के जो बेटे रहते हैं और सिवाजी की जो पोती रहते था साहू साहू को मुक्त कर दिया था क्योंकि वह इसे मित्रता पुर्न विवहार इस्थापित करना चाहते थे लेकिन साहू जी साहू के दोरा चौथ और सरदेश मुखी यह दो प्रकार के जो कर हैं जो कि मुगलो मुगलो ने मराठो के दोरा लिया जाता है अपने परोसी राजियों से तो वो दुने के उपर बहादूर सा तयार नहीं थे लेकिन साहुची जो थे वे इसके लिए तयार थे वे चाहते थे कि उन बहादूर साह इसके बारे में कभी भी कोई पुस्टी नहीं करते हैं और इसका परिनाम यह होता है कि दक्कन का जो छेत रह जाता है जो उसमें बहुत जादा दूवीधा और वेवस्ता इस तरह का महौल बन जाता है इसी भी 1712 इस वी को बहादूर साह के मृत्वी भी हो ज मुगलो को फिर से स्थापित करने का इसके लिए उसने राजपूतों के साथ संधी की इसके लिए सिखों को अपनी और मिलाने की कोशिस की दक्कन का जो छेतर है वहाँ पर भी अपनी नीती को भी अपनाया लेकिन इन सारी नीतियों का कोई भी असर नहीं होता है और चरीतर कि अगर देखे लिए इसका शासनकाल बहुत ही कम रहा और इसी अपने सासनकाल में बहुत कुछ करने का मौका मिलनें पाया, व्यक्तिकत तरब पर उसका अगर चरीतर और उपलब्धी को देखा जाए तो उसी सहस्तोर पे एक महान मुगल उतराधिकारी माना जा सकता है अपनी उदार दूरडर्सिता और व्यभारी की राजनीती जो थी उसकी उसमें वह अपनी पिता से स्रेश्ट था पिता से स्रेश्ट इस रेरी में था कि जो प्रॉब्लम देखि जिसके निची थी उन सब में वह अपने पिता से औरंग जेव से बहादूर्सा की निथी को अच्छा माना जा सकता है लेकिन काम्याबी के जहां तक बात रहे तो उसमें काम्याबी के छेतर में औरंग जेव का ही नाम रहेगा राजपूत मराठ्य और सिक्ष शिखों के प्रती जो सहिस्नु और अक्रमन कारी नीती अपनाया था उसी के करण उसकी कबर भी खोड़ डाले गये थे चुकि यह कहा जाता है कि वह अपने साथ मुगल समराजी को भी पतन के रास्ते पर छोड़ दिया गया चोड़ा के चला गया था संपूर्ण राज में आववस्ता फैला दिय अरजक्ता फैला दिया लेकिन इन सभी सक्टियों की पृति और क्या हुआ उदारता उदारता और कुछ अंसों में मित्रित्ब़ की जो नीती है उसे बहदुरौ साने अपनाया उसने प्ता के तुला में अपने कुसल राजनीतितिये जो पहचान होती है अपनी जो दूरड व्यक्तियों की चुना वी योगी व्यक्तियों की चुना उन्हें सब्सक्राइब इस तरह दो प्रामर्स निरंतरता था उनसे जिए पराप्त होता था उसी ने निश्चित रूप से उसके यानि कि बहादूर साह के सासन काल को सफल बनाया था तो इस तरह से बहादूर साह के परसनल व्यातिका तोर पे अगर हम लोग देखे तो वह एक सफल उत्तर कालिन मुगल समराट के रूप में देखा जा सकता है तो ये था अभी का हमारा बहादूर सा प्रथम मिलते हैं इसके साथ नेक्स्ट वीडियो में जै हिंद जै भारत